असी रुपया 90 रुपय की जीन्स कहां मिलती है कैसे मिलती है दोस्तों यह यूटूब पे आप देखेंगे तो क्या वारा में बेच रहे हैं दोस्तों तो डिस्केप्टर में मुंबई का दे रहे हैं तो जाहिट सी बात है इन सब चक्रों में मत पढ़िए जीन्स निन्स और यह जाता है दिन्स और दोस्तों हॉचकर दुस्तों वन कचा थिवान गार्मेंट है दोस्तों चैनल है क्यों की क्योंकि अगर मार्केट में आप आ रहे हैं मेरी वीडियो देखते हैं जाहिए सिगाते बहुत बड़ा फाइदा आपको होने वारा है 200-500 में जीन्स आती हैं कौन सी आती है दोस्तों बहुत प्रक्रूद है क्या ब्लतेियों सीगन्रों फोल्डर होता है और कप्रा देखा जया तो फिल्कुन लगवग हलता क्पढ़ कोوسब्त होता है लाट का मल क्या है सर प्लस क्या है ये वीडियो में मैं पहले ही बना चुका हूं तो आपको दिखा भी चुका हूं क्या है और यूटूब के में दोस्त अगरा नय है मैं देख रहे हैं कि देख देख सकते सब्सक्राइब सब्सक्राइब होती क्या है दोसो धहीशें चैन्के में चलते हैं नाय है को आज सी तर्टिक पर हैं जह kier्श पहूंश किया है दोस्तो दो से तीन कपड़े है जो मार्केट में चलते हैं किसा हो गया वोली निकटड कपड़ा हो गया और स्विबा रोगह्या फॉट्री तीन चार कपड़े हैं यह जर्मा देल लाड में देख जाए तो लाड में तो व्हीन में causa सब्सक्राइब करें देख सकते हैं आज आपको सब्सक्राइब में दिखाता हूं जो 200 में लगभच आ जाता है जो में देखा जाय तो देखें दोस्तों इसका जो नेटिंग है यह देखिये इसके देख लीजे पीछे बाझुउ का पयटन्स है यह डॉबी कपड़े की सबसे बड़ी पहचान है, उपर के तरब देखेंगे, यह देखिए, इनमें हलकी हलकी सी लाइनिंग दिखती है, वास के बाद ऐसा एफ्रक्ट आता है, बैक साइड में, यह देखिए, बैक साइड का आप देख सकते हैं, इनके पैटन, कोई लाइनिंग नहीं होती, इस सब राउंड राउंड से जो पैटन्स होते है, यह डॉबी कपड़े की पहचान है, और यह डॉबी कपड़ा, कपड़ा इसका दोस्तों लगभग खरीदने जाएंगे, तो कपड़ा इसका 120 से लेके 170, 170, 190 रुपए से स्टार्ट होता है, मेकिंग वासिंग पकड़के, यह जीन्स लगभग 220-230 से स्टार्ट से लेके 300 तक रेडी होती है, इसमें कमफट, एंकल फिट और पोलो फिट, तीन-चार आटम्स बनते हैं, दूसरा कपड़ा दोस्तों, यह 3x1 है, अब देख सकते हैं, इसके पैटन्स देखेंगे, उपर की तरफ यह लाइनिंग दिख रही है, यह 3x1 कपड़े होते हैं, और इसे पीछे बाजू पैटन्स देखेंगे, तो इसका देखो व्यू ऐसा दिखता है, लाइनिंग दिखती है, यह ब्लैक कलर और वाइट कलर, जो ब्लैक कलर होते हैं, एक्चली यह उपर के थ्रेड्स होते हैं, जो वैसा ही व्यू दिखता है, यह है 3x1, जो कपड़े की रेट 170-180 रुपई से स्टार्ट होते हैं, और बनने के बाद यह पीछ, बगबग 270-280 से लेके स्टार्ट होती है, जो दोस्तों, 290 रुपई की रेट से, नान स्टेज कपड़ा, जिसमें स्टेज नहीं होता है, इसका व्यू देखेंगे, देखेंगे, ऐसा होता है, जो सबसे पहले जिन से बनती थी, यही नान स्टेज कपड़े बनते थे, देख सकते हैं, इसका व्यू लगभग 3x1 से थोड़ा अलग है, बैक साइड का व्यू देखेंगे, यह देखिए, इसमें दोनों बर्जों की लाइनिंग दिख रही है, आडी लाइन भी दिख रही है, और खड़ी लाइन भी दिख रही है, यह है दोस्तों, नान स्टेज कपड़ा, जो दोसों की वेंज में, आपको मिल जाएगा, दो दोसो से स्टार्ट होता है, दोसो दस, दोसो पंदरा, दोसो बीस रुपए, मिक्स में, लाट का मान समझ सकते है, मिक्स होता है, मिक्स साइज होता है, मिक्स कलर होता है, यह है दोस्तों, पोली नेटेड, अपना यह चौथा कपड़ा, देख सकते है, इसका व्यू देख सक वासिंग के बाद इसका जो लाइनिंग है आडी-ाडी लाइनिंग है सबसे तुछ जिसा कॉटन नेटेड में आती ही लाइनिंग है वो इसे लाइनिंग इसका सेम होता है ताइट का व्यू देखेंगे तो आराम से दिखेगा यह देखें इसकी चमक बहुत ज्यादा होती है क्योंकि यह पोलिनिटेड नाम से ही फेमेस है तो जो इसके पुलिस्टर धागे है वो आराम से दिखते हैं यह पोलिनिटेड कप्रा है लाइक्रा भी इसमें होता है और रेट की बात की जाए तो कप्रा यह 160-170 रुपय इसे स्टार्ट होके 220 इसमें हाईवी कप्रे भी आ लाट में देखा जाए पाचवा कपड़ा है दोस्तों सिल्की कपड़ा लाइकर अच्छा होता है लेडिस और जेंस दोनों में बढ़िया चलता है इसका लाइनिंग देखेंगे तो नहीं दिखेगा आपको बिल्पाट कपड़ा होता है प्लेन कपड़ा होता है सिल्की काफी अच्छे टाइम से चला और काफी अच्छे कपड़े भी थे और इसका बैक का विव देखेंगे तो बिल्कुन पतली धारियां जैसे 3 by 1 में दिख रही थी वैसा दिखेंगी कपड़ा बिल्कुन नार्मल होता है मुलायम होता है यह देखें यह बैक साइड का विव है यह सिलकी कपड़ा यही 25 कुपड़े है दोस्तों दोस्तों यह चारो जिर आपको मैं देखलाए इससे लेंस पहले 10 threw होता है इस में सिलकी देखें उसमें स्बाइख वह भी छे होता है यह जो जाते-ःते एक बात आप से जरूरद ीसंटर गरना चाहोंगा कि आलायन के चक्र में ही मत रहें तो आप लायन भी देखिए मार्केट भूमिए और कहते हैं न दोस्तों कि मेनद तो हर फिल्ड में आपको करनी पड़ेगी जंग तो लग जाते हैं पड़े हुए लोहे में कि दोस्तों बिजनिस में हैं धंदे में हैं तो डर्ये में निकलिए मार्केट में निकलिए भूमिए देखिए सोचिए समझिए फिर खरीदिए एक अच्छी सोच के साथ झाल